दोस्तों, बॉलीवुड लवर्स के लिए एक बड़ी गुड न्यूज़ सामने निकल के आ रही है। इस साल सनी देओल की फिल्म Gadar 2 ने बॉक्स ऑफिस पर खूब धमाल मचाया। Gadar 2 की कहानी से लेकर इसमें दिखाए गए दमदार एक्शन और डायलॉग्स ने फैंस को खूब एंटरटेन किया। वहीं सनी देओल की परफॉर्मेंस एक बार फिर से फैंस का दिल जीतने में कामयाब रही। ऐसे में अब फैंस इस फिल्म के अगले सीक्वल की डिमांड कर रहे हैं। इसी बीच मेकर्स ने फिल्म की सफलता को देखते हुए फिल्म की मांग को पूरा करने का फैसला ले लिया है। अब Gadar 3 को लेकर एक बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। ये तो सभी जानते हैं कि Gadar 3 भी लाई जाएगी, लेकिन ये कब रिलीज होगी इसे लेकर अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। साथ ही फिल्म की कहानी और स्टार कास्ट को लेकर भी अहम इन्फॉर्मेशन मिली है। अब अमरीश पुरी और मनीषा वाधवा के बाद विलन कौन होगा ये भी सामने आ गया है। चलिए सबसे पहले फिल्म की रिलीज डेट बताकर आपको खुश कर देते हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म के लिए अब आपको ज़्यादा इंतजार नहीं करना होगा। मीडिया रिपोर्टर्स की माने तो Gadar 3 साल 2025 में साल 2025 में स्वतंत्रता दिवस के मौके पर रिलीज की जाएगी। अगले साल 2024 में इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो जाएगी। दरअसल अब Gadar 3 की कहानी को क्रैक कर लिया गया है। ऐसे में इस मूवी के अगले साल बनारस में शूट किया जाएगा। वहीं उम्मीद तो ये भी की जा रही है कि अगले साल की शुरुआत में ही Gadar 3 की ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। वैसे भी फिलहाल मेकर्स को सनी देओल की पॉपुलैरिटी पर पूरा यकीन हो गया है। ऐसे में मेकर्स फिल्म में ज्यादा देरी नहीं करना चाहते। फिल्म की स्टार कास्ट को लेकर कुछ खबर सामने आई है। फिल्म का विलन तो Gadar 2 में ही मारा गया था। ऐसे में इस बार तारा सिंह की जिंदगी में मुश्किलें कौन खड़ी करेगा। अब मेकर्स नए विलन को फिल्म में लाने की तैयारी कर रहे हैं। इस बार विलन के रोल में किसे कास्ट किया जाएगा अभी तक ये तो पता नहीं चला है, लेकिन मीडिया रिपोर्टर्स का दावा है कि Gadar के तीसरे पार्ट में उत्कर्ष शर्मा और सिमरत कौर यानी जीते और मुस्कान की कहानी को दिखाया जाएगा। इस बार मनीषा वाधवा का बेटा फिल्म में विलेन होगा और अपने बाप की मौत का बदला लेगा। अब इतनी जानकारी मिलने के बाद फैंस की एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ गई है। सभी लोग इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वैसे आपको Gadar 2 movie कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना।